एक बार की बात है कि एक जंगल में जंगल का राजा शेर और चूहा रहा करते थे। एक बार जब शेर गहरी नींद में सो रहा था, तब एक चूहा बिल से निकलकर शेर के ऊपर उछल कूद करने लगा। चूहे के इस तरह उछल कूद करने से शेर की नींद खुल गई और शेर ने चूहे को पकड़ लिया। शेर द्वारा चूहे के पकड़े जाने के बाद चूहा बहुत ही ज़्यादा डर गया। चूहे को डरा देखकर शेर ने कहा कि तुमने मेरी नींद खराब की है, अब मैं तुम्हें खाकर अपनी भूख मिटाऊँगा। अपने को असहाय देखकर चूहे ने कहा कि हे जंगल के राजा, मुझ छोटे से प्राणी को खाने से आपकी भूख नहीं मिटेगी। आप मुझे मत खाइए हे शेर राजा, मैं विनती करता हूँ कि आप मुझे छोड़ डा दो। यदि कभी आपके ऊपर कभी कोई मुसीबत आती है तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। यह सुनकर शेर हंसने लगा। तुम तो बहुत छोटे हो, तुम क्या मेरी मदद करोगे? तुम्हारे विनती करने पर चलो, आज तो मैं तुम्हें छोड़ डेच देता हूँ, लेकिन अगली बार ऐसा करने पर मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। यह कहकर शेर ने चूहे को छोड़ डाच दिया। कुछ दिन के बाद जब शेर खाने की तलाश में जंगल में भटक रहा था, तो तभी शेर एक शिकारी द्वारा फैलाए गए जाल में फंस गया। शेर अपने आप को छुड़ाने के लिए बहुत प्रयास करने लगा, लेकिन अपने आप नहीं छुड़ा पाया। इसके कुछ देर बाद शेर जोर जोर से दहाड़ा मारने लगा। शेर की दहाड़ा सुनकर चूहा वहाँ आ गया। जैसे ही चूहे ने शेर को जाल में फंसा हुआ देखा, चूहा तुरंत ही शेर के पास पहुँच गया। जब चूहे ने शेर को जाल में फंसा देखा, तो चूहे ने फटाफट अपने तेज दांतों से जाल को काटना शुरू कर दिया। कुछ देर के बाद चूहे ने पूरा जाल काट दिया। जाल काटने के बाद शेर आजाद हो गया। चूहे की इस मदद से शेर बहुत ही भावुक हो गया। शेर ने चूहे को धन्यवाद दिया और दोनों उस दिन के बाद से अच्छे दोस्त बन गए।